एक बार आजमा लेना दोस्तों। अगर आपको भी नाक की एलर्जी है दोस्तों, साथ ही साथ आपको माइग्रेन और सिर दर्द दोनों की शिकायत है या फिर अकेले सिर में दर्द रहता है, चाहे माइग्रेन के कारण हो या फिर वैसे आपका सिर दुखता हो दोस्तों, हर तरह से ये आपको फ़ायदा देने वाली है। रेमेडी को आप एक बार बनाकर सप्ताह भर तक 10 दिन तक आजमा सकते हैं, आपको बेहद लाभ मिलेगा। इसके साथ साथ आपको मैं कुछ छोटे-छोटे टिप्स भी बताने वाली हूँ दोस्तों। इस रेमेडी के खाने के साथ साथ आपको वो टिप्स भी फॉलो करने होंगे। आप अपनी जो नाक की एलर्जी है, सर्द गर्म है, सिर का दर्द है या फिर माइग्रेन है ना दोस्तों, तो जड़ से ख़त्म हो जाएगा अगर आप इस रेमेडी को एकदम प्रॉपर तरीके से जैसे आपको बताया जाएगा ना उसी सामान का इस्तेमाल करते हुए अगर आप कर लेते हैं ना एक बार, तो आपका जो सिर का दर्द और एलर्जी की शिकायत है ना जड़ से ख़त्म हो जाएगी दोस्तों। जो सामान आपको बताऊंगी ना वो सामान इस रेमेडी के लिए आप ये समझिए कि ज़रूरी है, आप उसके बदले में कुछ नहीं ले सकते हैं। अगर आपको ऐसी दिक्कत है ना तो विश्वास करके आप इस रेमेडी को एक बार अपना लेना, आप पूरी तरह से अपने रोगों से निजात पा लेंगे दोस्तों। तो इसको बनाने के लिए मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पे हमें क्या-क्या लगेगा। यहाँ पे आप मेरे हाथ में दो तरह के बादाम देख रहे होंगे दोस्तों। तो एक बादाम जो हमने सफ़ेद वाली कटोरी में ले रखे हैं ना दोस्तों, ये अपने रेगुलर बादाम है जो हम हमेशा घरों में इस्तेमाल करते हैं, इसका इस्तेमाल हम नहीं करेंगे। लेकिन आप जो ये देख रहे हैं ना दूसरी कटोरी में रखे हुए जो मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है दोस्तों गुरबंदी बादाम। आपको यहाँ पे अगर ऐसी कोई शिकायत है ना एलर्जी या सिर दर्द की, तो आप गुरबंदी बादाम के साथ ही इसे बनाना, जो घर में हमेशा इस्तेमाल करते हैं वो नहीं बनाना, क्योंकि गुरबंदी जो बादाम होते हैं ना नुस्खे बनाने के लिए अगर आप सिर दर्द या एलर्जी का बना रहे हैं एक नंबर होता है दोस्तों, तो आप यहाँ पे उसी का इस्तेमाल करें। इसके साथ में हमें यहाँ पे लगेगी दोस्तों देसी खांड। आपको खांड लेनी है, एक सफ़ेद कलर में आती है, एक हल्की लाइट कलर में क्रीमी सी आती है और दूसरी आपको इस तरह की मिलेगी दोस्तों, हल्का सा पीलापन आएगा उसके अंदर। तो आपको यहाँ पे देसी खांड बोलकर ही लेनी है। ये आजकल ऑनलाइन भी मिल जाती है, आप देखेंगे तो सभी चीज़ें। लेकिन अगर आपको ये जहाँ पे डिलीवरी के लड्डू बनाने के लिए सामान मिलता है ना दोस्तों, उन दुकानों पे ये आसानी से मिल जाती है आपको, तो वहाँ से आप ले लें। ये ही खांड इसके लिए आपको ले लेनी है। देसी खांड बोलेंगे तो वो दे देते हैं इस तरह की खांड। इसके बाद में हमें ले लेना है यहाँ पे दोस्तों काली मिर्ची। काली मिर्ची भी इसके लिए आप ये समझिए कि ज़रूरी है, बिल्कुल ज़रूरी है अगर आप सिर दर्द या एलर्जी के लिए रेमेडी बना रहे हैं तो ये तीनों चीज़ें हमें ले लेनी है, गुरबंदी बादाम, देसी खांड और काली मिर्ची। अब इसको हमें लेना कितना कितना है वो मैं यहाँ पे बता देती हूँ आपको। अब आप ये नहीं बोलना कि मिर्ची ज़्यादा है इसके अंदर, मीठा ज़्यादा है या फिर बादाम ज़्यादा है, नहीं, जो चीज़ें आपको बता रही हूँ ना मैं एकदम मेजरमेंट करके बता रही हूँ दोस्तों यहाँ पे, और ये चीज़ आपको इतनी मात्रा में ही लेनी होगी। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे बता देती हूँ दोस्तों, खांड को साइड में कर देते हैं। ये हमने जो काली मिर्ची ली है ना, ये हमने यहाँ पर तोल कर ले लिया है इसको ग्राम में। ये 10 ग्राम काली मिर्ची है, 10 ग्राम आपको यहाँ पे काली मिर्ची ले लेनी है। मैं आपको बोलूँगी एक बार आप इसे सप्ताह भर के लिए बनाएं, दोबारा आप फिर से बना लें। आपको ये कम से कम महीने भर तक खाना होगा, उसके बाद में आपको इसका पूरा पूरा असर जो है नज़र आएगा। अब इसमें 10 ग्राम काली मिर्ची और 50 ग्राम हमें यहाँ पे गुरबंदी बादाम डालने हैं और इनके अंदर हमें यहाँ पे लगेगी दोस्तों 25 ग्राम खांड, यानी 10 ग्राम काली मिर्ची, 25 ग्राम खांड और 50 ग्राम बादाम। अगर आप ज़्यादा सामग्री से बना रहे हैं ना तो एक बार इसी रेशो को आप डबल करके बना लें, ख़राब नहीं होता है, ये आराम से चलता है। चाहे आप इसे महीने भर के लिए बनाकर रख लें, लेकिन आप इसको 100-100 ग्राम में ही बनाएंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। एक बार 100 ग्राम बादाम ले, 50 ग्राम खांड ले लें और उसके साथ में आप 20 ग्राम काली मिर्ची इस तरह से बना लें। अब मैंने बादाम और काली मिर्ची जो है पीस ली है, उसके बाद में खांड डालेंगे। सरू में डालते ना तो ये बिल्कुल गीला गीला सा हो जाता मिश्रण, क्योंकि ये देसी खांड है ना, ये जल्दी सी बादाम के साथ मिलकर गीली गीली सी हो जाती है, इसलिए आप इसे बाद में डालकर पीसें तो ये ज़्यादा गीला नहीं होगा। बस यहाँ पे हमने इसको 1 मिनट में ही पीस लिया है, इसको पीसने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अब इस तरीके से इसको हम किसी बाउल में निकाल लेंगे इकट्ठा करके। कई बार हो सकता है दोस्तों ये मिश्रण आपका बिल्कुल सूखा सूखा बिखरा बिखरा भी बन सकता है, वो खांड के ऊपर डिपेंड करता है। खांड अगर यहाँ पे थोड़ी सी सीलन वाली होती है तो ये थोड़ा सा ऐसे हो जाता है, नहीं तो ये बिल्कुल बिखरा बिखरा भी बन सकता है। तो यहाँ पे हम इस मिश्रण को एक जार में भर लेंगे। जार आपका बिल्कुल साफ सुथरा सूखा होना चाहिए, उसके अंदर आप इसे भर कर ले लें। ढक्कन लगाकर छोड़ देंगे इसको। आप जब आपको खाना होगा आप एक चम्मच निकालें और इसका सेवन करें। सेवन करने का तरीका भी आपको मैं बता देती हूँ दोस्तों। आप जिस चम्मच से डेली खाना खाते हैं ना, उस चम्मच को आप यहाँ पे फुल भर के ले लें, एकदम ऊपर तक आपको ये भर कर लेना है। इसमें कोई कंजूसी ना करें आप, सिर्फ एक चम्मच आपको ये खाना होता है। इस रेमेडी का इस्तेमाल दोस्तों आपको रात में करना है। जब आप खाना वाना खा लेना, सोने के लिए जा रहे हो, उससे एक घंटे पहले आप इसे खा लेना, आपको इससे नींद भी अच्छी आएगी पता है। और उसके साथ साथ सिर दर्द तो आपका बिल्कुल धीरे धीरे करके गायब हो जाएगा दोस्तों। इसके साथ में आप इसको बिल्कुल चबा चबा कर खाएं और साथ में आपको हल्का सा गुनगुना एक गिलास दूध जरूर पीना है। दूध तो आप चाहे ना सुबह शाम दो बार भी ले सकते हो, खाली सुबह के टाइम आप दूध ले सकते हो अकेला, लेकिन शाम को आपको इस रेमेडी को बिल्कुल चबा चबा कर खाना है। साथ में दो घूंट दूध ले लेना है, फिर से चबा चबा कर खाना है, थोड़ा थोड़ा करके आप। इससे होगा क्या कि आपके सर की जो नसें होती हैं ना दोस्तों, उनकी भी एक्सरसाइज हो जाती है एक तरह से। तो आप बिल्कुल इनको धीरे धीरे से चबा चबा कर खाएं। इसके बाद में आपको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे घी ले लेना है आपको। गाय का घी अगर मिल जाता है ना, देसी गाय का, तो वो सबसे बेस्ट है। अगर घी नहीं मिलता है, क्योंकि आसानी से सबके पास नहीं मिलता है गाय का घी, तो आप यहाँ पे सरसों का तेल ले लें।
सरसों का तेल जो ले रहे हैं ना दोस्तों, अच्छे ब्रांड का लें, शुद्ध तेल होना चाहिए, उसका ही इस्तेमाल आपको करना है। शाम को जब आप सोने के लिए जा रहे हो ना, सोने से आप आधे घंटे पहले गर्दन को हल्का सा पलंग से नीचे की साइड करें दोस्तों, और आप दो दो बूंद अपनी दोनों नाक में डालें, चाहे आप घी की डालें या फिर आप ऑयल की डालें, सिर्फ दो दो बूंद डालनी है। इस रेमेडी के साथ साथ आपको ये उपाय ज़रूर करने हैं अगर आप अपनी एलर्जी को और सिर दर्द वगैरह को गायब करना चाहते हैं तो। बस इसके बाद में दोस्तों जो ये गाय का घी है ना, अगर आप कर सकते हो ना तो प्लीज़ इस उपाय को ज़रूर करना, आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी। आधा चम्मच गाय का घी ले ले, ज़्यादा घी लेने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको सिर्फ सप्ताह में एक बार करना है। जिसका ज़्यादा सर दुखता हो ना, माइग्रेन की शिकायत हो या फिर वैसे सर दुखता हो, आप ये ज़रूर करना। एलर्जी वाले अगर नहीं करेंगे तो भी चल जाएगा इस उपाय को, लेकिन नाक में ऑयल या घी तो उनको भी डालना है, लेकिन सर में अगर आप इस तरीके से मालिश कर सकते हैं ना, इसको डबल बॉयलर से आप गर्म करें, थोड़ी सी देर इसको ऐसे ही रखा रहने दें जिससे कि काली मिर्च के भी गुण घी के अंदर आ जाएं, और उसके बाद में आपको ये अपने सर में लगाना है। दोस्तों ये गाय का घी है, गाय का घी नहीं हो तो सरसों के तेल से भी आप कर सकते हो। अगर आप सरसों का तेल यहाँ पे यूज़ कर रहे हो ना तो उसके अंदर आप दो गिरी बादाम की डालकर गर्म कर ले। अगर आप गाय का घी यूज कर रहे हो ना तो इसके अंदर पाँच से सात काली मिर्ची डालकर गर्म कर ले। इस तरीके से पूरे सिर में पहले अच्छे से आपको लगा लेना है और आपको सिर्फ पाँच मिनट तक अपने सर की इस तरह से मालिश करनी है। जितनी भी सर की नसें हैं उनको रिलैक्स करना है, इससे आपको सिर में बेहद फ़ायदा मिलेगा। ये आपको सिर्फ सप्ताह में एक बार करना है। जब आपको सर धोना हो ना दोस्तों, उससे पहले आप इसे कर सकते हैं, एक डेढ़ घंटे पहले लगाकर छोड़ दे। अगर आप इसे पहले दिन रात में लगाकर छोड़ दे तो उसकी बात ही अलग है। जिनको एलर्जी की शिकायत है उनको क्या करना है दोस्तों, दिन में एक से दो बार भाप जरूर लेनी है, गर्म पानी से स्टीम ले ले, बेहद लाभ मिलेगा। तो दोस्तों ये था हमारा आज का यूजफुल सा नुस्खा सर दर्द और एलर्जी को जड़ से ख़त्म करने का। अगर आपको ये नुस्खा पसंद आया हो दोस्तों तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना ताकि सभी को इसका फ़ायदा मिल सके। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।